नमस्कार डियर स्टूडेंट, हमने एक कहानी पढ़ी, हमारा पार्ट दो है, इसकी एक कहानी है असल धन। मैंने उसके पेजेस भी आप लोगों को सेंड किए थे व्हाट्सएप पे, तो आई होप आप लोगों ने वो कहानी पढ़ी होगी। दो दिन के लिए वो कहानी मैंने आपको पढ़ने के लिए दी थी। उसके बाद कुछ असाइनमेंट क्वेश्चंस दिए थे, आई होप आप लोगों ने करने का प्रयास ज़रूर किया होगा। तो मैं संक्षिप्त में ये कहानी फिर से एक बार आपको रिवाइज़ करवाना चाहूँगी। आपने देखा कि ईरान के गाँव का एक चरवाहा दारा, जो अपनी बुद्धिमत्ता के कारण, अपनी ईमानदारी के कारण पूरे क्षेत्र में प्रसिद्ध था। दूर दूर तक उसकी प्रसिद्धि थी कि वो बहुत बुद्धिमान है और बहुत सारे जो कार्य हैं वो सिद्ध कर देता है लोगों के। तो शाह जो था ईरान का, उसके कान में जब ये खबर पहुँची तो उसने शाह ने दरबार दरबार में बुलाया दारा को और उसे मंत्री बनने का न्योता दिया, आग्रह किया और शाह ने उसको अपना मंत्री बना दिया। लेकिन जो अन्य मंत्री थे शाह के, वो उससे ईर्ष्या करने लगे कुछ ही दिनों में, क्योंकि कुछ ही दिनों में अपनी बुद्धिमत्ता के कारण, अपनी ईमानदारी के कारण वो शाह की आंख का तारा बन गया। शाह राज्य के हर कार्य उससे पूछ कर करते, उसे हमेशा अपने सिंहासन के पास बिठाते और शाह के मन में उसके प्रति प्रेम और सम्मान दिन प्रतिदिन बढ़ने लगा, जिस कारण अन्य मंत्रियों को उससे ईर्ष्या होने लगी, वो उससे पसंद नहीं करने लगे। एक बार शाह ने दारा को उत्तरी प्रांत में भेज दिया क्योंकि वहाँ की व्यवस्था ठीक नहीं था, वो भी उसके राज्य का एक हिस्सा था, तो दारा को वहाँ की व्यवस्था सही करने के लिए भेज दिया। तो पीछे दरबारियों ने फिर से शाह के कान भरने शुरू कर दिए कि क्या आपको पता है उसके साथ एक दूसरे घोड़े पर एक बक्सा रहता है और उस बक्से में उसने चोरी किया हुआ राज्य का धन एकत्रित किया हुआ है, क्या आप जानते हो इस बारे में? धीरे धीरे शाह को भी थोड़ा सा संदेह होने लगा। अपने संदेह को दूर करने के लिए उसने एकाएक उत्तरी प्रांत से शाह शाह ने दारा को बुला बुलावा भेजा और उसे बुला लिया गया। लेकिन जब दारा वहाँ पहुँचा और जब उसका बक्सा वो खोला गया तो उसमें क्या निकला, ये देखकर सभी भौंचक्के रह गए। उसमें फटा पुराना भेड़ की ऊन का बना हुआ एक कोट निकला। तो दारा से पूछने पर उसने बताया कि अब वो एक बड़ा मंत्री है, लेकिन पहले वो चरवाहा था, बहुत गरीब निर्धन फटा पुराना कोट पहनने वाला। तो अब मंत्री बन जाने के बाद उसके मन में किसी तरह का अभिमान ना आए, घमंड ना आए, इसलिए इस कोट को हमेशा अपने साथ रखता है ताकि हमेशा ईमानदार रहे और अपने कर्तव्यों को ईमानदारी के साथ निभाता रहे। ये सुनकर शाह को अपने ऊपर शर्मिंदगी हुई और उसने मंत्रियों को भी खूब खरी खोटी सुनाई। तो इस कहानी से हमने यही थोड़ा सा सीखा कि हमारी जो ईमानदारी है वो सबसे अच्छी नीति है। हमेशा ईमानदारी से कार्य करने चाहिए। अपने किसी भी उपलब्धि पर हमें घमंड नहीं करना चाहिए। जो भी हम अचीव करते हैं अपने जीवन में, जो भी हम कमाते हैं, उसे सहज रूप से स्वीकार करना चाहिए और ईमानदारी का दामन कभी नहीं छोड़ना चाहिए। आगे अब आगे कुछ क्वेश्चंस भी मैंने आपको दिए थे करने के लिए, जैसे चरवाहे का जीवन कैसा होता है। तो मैं संक्षिप्त पर एक संक्षिप्त रूप में फिर से इस पर थोड़ी सी चर्चा करना चाहूँगी। हम अब आप सीनियर क्लास हो तो आप लोगों को दो या तीन चार वाक्य में ये क्वेश्चन के आंसर नहीं लिखने, आपने थोड़ा सा विस्तार से लिखना है। कुछ पॉइंट्स मैं बताना चाहूँगी, आप उन पॉइंट्स को एक्सप्लेन कर सकते हो। जैसे चरवाहे का जीवन कैसा होता है, मैंने ये पहला प्रश्न डाला था। तो उनका जीवन बहुत ही सादा होता है, सरल होता है, लेकिन बहुत कठिन होता है। वो जो मिलता है वो खा लेते हैं, अपना जीवन खुशी खुशी व्यतीत करते हैं, ठीक है। विपरीत परिस्थितियों में भी किस तरह से गुजर बसर करनी चाहिए ये उनसे सीखा जा सकता है। वो बहुत विपरीत परिस्थितियों में, चाहे सर्दी का मौसम है, गर्मी का मौसम है, किस तरह की भी रास्ते में, क्योंकि चल चलते फिरते रहते हैं ये लोग, तो किस तरह की बाधाएँ आती है, उनको कैसे पार किया जाता है, ये भली भांति जानते हैं। इनकी जीवन में जो है बहुत ही विपरीत परिस्थितियाँ आती रहती हैं, तो उन विपरीत परिस्थितियों का सामना करने के लिए हमेशा ये तैयार रहते हैं, ठीक है। और दूसरा प्रश्न था आपका, शाह ने दारा को गवर्नर बनाकर कहाँ और क्यों भेजा? तो ये आपने बुक में भी पढ़ा होगा कि शाह ने दारा को गवर्नर बनाकर उत्तरी प्रांत में भेजा था, क्योंकि वहाँ की जो व्यवस्था थी, शासन व्यवस्था जो थी, वो बिगड़ चुकी थी। वहाँ के जो अधिकारी नियुक्त किए गए थे, कर्मचारी थे, वो सारे भ्रष्ट हो चुके थे, सभी लालची हो गए थे, सभी बेईमान हो चुके थे, अराजकता चारों तरफ फैल चुकी थी, हिंसा थी, अव्यवस्था थी, वहाँ जान माल किसी तरह से सुरक्षित नहीं थी। तो वो सारी व्यवस्था को दुरुस्त करने के लिए राजा ने, शाह ने दारा को वहाँ भेजा ताकि अपनी बुद्धिमत्ता से वो उस व्यवस्था को ठीक कर सके और बहुत हद तक जो दारा था वो अपने इस मकसद में कामयाब भी हुआ। एक अन्य प्रश्न मैंने दिया था आपको, दरबारी दारा से ईर्ष्या क्यों करते थे? तो मैंने अभी कहानी में भी बता दिया आपको कि बहुत कम समय में जो दारा था वो शाह की आंख का तारा बन गया था। शाह बिना पूछे उससे कोई कार्य नहीं करता था। दिन प्रतिदिन उसके मन में उसके प्रति प्रेम और सम्मान की भावना बढ़ने लगी और हर समय वो अपने सिंहासन के पास ही उसे बिठाता, उससे सलाह मशवरा करता। तो इसलिए जो पुराने दरबारी थे, मंत्री थे शाह के, वो उससे ईर्ष्या करने लगे, ठीक है।
और था दारा बक्से में क्या रखता था और क्यों? तो ये भी हमने कहानी में जाना कि दारा बक्से में एक घोड़े पर बक्सा रखता था और उस बक्से में एक ऊन का बना हुआ फटा पुराना सा कोट रखता था, जिसको वो जब वो चरवाहा था तब पहना करता था, क्योंकि वो चाहता था कि अब मंत्री बन जाने के बाद, एक बड़ा इंसान बन जाने के बाद किसी तरह का घमंड जो है उसके मन में ना आए। ठीक है? तो ये क्वेश्चन है। एक और मैंने आपको अनुच्छेद दिया था, ये आप लोगों को अपने ही तरफ से लिखना है। संक्षिप्त अनुच्छेद था, अस्सी से सौ शब्दों के बीच में आपने लिखना है। ईमानदारी सर्वोत्तम नीति, यानी कि ईमानदारी के बारे में, ईमानदारी कैसा गुण है, हमें किस तरह से इस अपने गुण को हमेशा अपने साथ रखना चाहिए, किस तरह से हम इस चीज़ को, इस गुण को अपने जीवन में बनाए रख सकते हैं, उसके बारे में आपने लिखना है। और इससे क्या लाभ हो सकते हैं या इसका पालन ना करने पर हमें किस तरह के जीवन में नुकसान हो सकते हैं, उसके बारे में आपने इसमें लिखना है। आपकी लिखाई जो है वो बहुत सुंदर होनी चाहिए, क्योंकि भाषा जो है एक शुद्ध वाचन और शुद्ध लेखन के माध्यम से हम इसको बहुत अच्छा सफल बना सकते हैं। ठीक है, तो ये आपने अपने नोटबुक में सारा लिख लेना है। धन्यवाद, आपका दिन मंगलमय हो।